यूनाइटेड एयरलाइंस ने ग्राहकों को कुछ घंटों के भीतर दो बार नया साल मनाने का एक अनूठा अनुभव देने का दावा किया। एयरलाइन ने इंस्टाग्राम पर लिखा, टाइम ट्रैवल रियल है। उन्होंने दावा किया, आप केवल एक बार जीते हैं, लेकिन आप नए साल की पूर्व संध्या दो बार मना सकते हैं। दरअसल, उड़ान यू ए टू हंड्रेड एक जनवरी को सुबह सात पचातीस बजे नए साल के जश्न के बाद गुआम से प्रस्थान करने वाली थी, जिसका लक्ष्य 31 दिसंबर 2023 को शाम छह से पचास बजे होनोलुलु, हवाई में उतरना था। इस क्रिएटिव पहल को टाइम ट्रैवल फ्लाइट के नाम से जाना जाता है। टाइम ट्रैवल पूरी तरह से नई नहीं है, क्योंकि कई एयरलाइंस पहले भी नए साल के दिन इसी तरह के अनुभव दे चुके हैं। हालांकि इस साल फ्लाइट यू ए टू हंड्रेड के साथ यूनाइटेड एयरलाइंस के प्रयास को चुनौतियों का सामना करना पड़ा और परिणाम प्लानिंग के अनुसार नहीं हुआ। उड़ान को निर्धारित समय के बजाय एक जनवरी को दोपहर एक उनतालीस बजे गुआम से उड़ान भरने में छह घंटे से अधिक की देरी का सामना करना पड़ा। नतीजतन, जब तक उड़ान होनोलुलु में उतरी, तब तक आधी रात हो चुकी थी। नए साल की पूर्व संध्या को दो बार मनाने का रोमांच निराशा में बदल चुका था। जबकि यूनाइटेड एयरलाइंस की उड़ान यू ए टू हंड्रेड को देरी का सामना करना पड़ा, अन्य उड़ानों के यात्रियों की किस्मत बेहतर रही। उदाहरण के लिए, कैथे पैसिफिक की उड़ान C X eight seven two one जनवरी को दोपहर एक बजे के बाद हांगकांग से रवाना हुई और 31 दिसंबर को रात आठ बाईस बजे सैन फ्रांसिस्को में उतरी। इसी तरह ओएनएल निप्पॉन एयरवेज की उड़ान N H one six one जनवरी को सुबह बारह अड़तालीस बजे टोक्यो से रवाना हुई और 31 दिसंबर को शाम पाँच बारह बजे लॉस एंजल्स पहुंची।
Thanks for watching. Subscribe to our channel.